दोस्तों नमस्कार। पश्चिम Bengal में जिस तरीके से ममता बनर्जी अपने आप को प्रधानमंत्री बनाना चाहती है, लेकिन वो अपने हार के डर से इतना डर गई है, अमित शाह से इतना डर गई है कि पहले तो उन्होंने जो रथ यात्रा होनी थी BJP की, वो उसकी इजाज़त नहीं दी। जुडिशरी पे भी क्वेश्चन उठाया जाता है कि क्यों लोकतंत्र में ऐसी तरीके से जो प्रतिबंध लगाया जाता है, क्यों केवल BJP की जो पथ यात्रा है उसके खिलाफ क्यों ऐसा एक्शन ले रही ममता बनर्जी। चलो वो बात तो चुप हो गई, लेकिन फिर वहाँ पर 22 जनवरी से यानी कल से अमित शाह का पश्चिम Bengal का दौरा है, उसके बाद प्रधानमंत्री का दौरा है। लेकिन ममता बनर्जी इतना बौखला गई है, जो इतने सारी पार्टियां वहां पर पश्चिम Bengal के कोलकाता मैदान में वहां पर इकट्ठा हुई थी और एक बात कह रहे थे कि हमें संविधान को बचाना है, संविधान खतरे में है। और ये किस मुंह से संविधान बचाने वाली पार्टियां अब कहाँ घुस गई हैं, किस बिल में घुस गई हैं, ये चुप हैं उस बात को लेकर कि अमित शाह का जो हेलीकॉप्टर लैंड होना था मालदा टाउन के एयरपोर्ट में, वहाँ पर उसकी इजाज़त पहले नहीं दी। पहले पश्चिम Bengal की ममता बनर्जी के सरकार ने उसको लैंडिंग के लिए अनुमति नहीं दी। जब BJP ने खुलासा किया कि कुछ समय पहले ही वहाँ पर ममता बनर्जी का हेलीकॉप्टर भी लैंड हुआ था, उसके बाद घुटने टेक कर ममता बनर्जी सरकार की जो पोल खुली, उसके बाद ममता बनर्जी को घुटने टेकने पड़े अमित शाह के आगे और फिर इजाज़त देने पड़ी। ये मतलब ऐसी बात हो गई कि थूक कर चाटने वाली बात हो गई। ममता बनर्जी जिस तरीके से वहाँ पर पश्चिम Bengal में डिक्टेटरशिप तानाशाही पे उतर आई है, उसको लगता है कि वहाँ पर उसकी सरकार गिर जाएगी। इससे ममता बनर्जी को वहाँ पर सरकार में रहने का कोई हक नहीं है। जो ये इस तरीके से तानाशाही पूर्ण रवैया अपना रही है, उसको उखाड़ फेंकना चाहिए। और पश्चिम Bengal की जनता इस बार तो दृढ़ संकल्प होकर ममता को उखाड़ फेंकने का संकल्प ले लिया है। जिस तरीके से कैसे हम ऐसे राजनेताओं को अनुमति दे सकते हैं कि वहाँ पर ये शासन करें और कैसे रूल करें, और कैसे ये तमाम पार्टियां जो वहाँ पर संविधान बचाने के नाम पर ड्रामा कर रही थी, वहाँ पर भाषणबाजी कर रहे थे, लेकिन यहाँ पर सब चुप हैं और अमित शाह की रैली को रोकने के लिए तमाम हथकंडे अपना रही है, क्योंकि ममता बनर्जी को लगता है कि BJP की जिस तरीके से वहाँ पर लहर है वो सुनामी में तब्दील हो जाएगी और पश्चिम Bengal का ये तानाशाही पूर्ण शासन वहाँ पश्चिम Bengal की खाड़ी में डूब जाएगा। तो इस वजह से पश्चिम Bengal की ममता बनर्जी देख रहे हैं कि किस तरीके से कभी ऐसे राजनेताओं ने जिन्होंने देश को लूट लूट के खाया, उनको खाना परोस रही है। एक ढकोसला है, एक ड्रामा है और अब जाके अमित शाह की रैली की इजाज़त दे दी है, लेकिन पश्चिम Bengal से ममता बनर्जी की जो तानाशाहीपूर्ण शासन है उसका काउंटडाउन शुरू हो गया है। वहाँ के लोग बहुत त्रस्त हो चुके हैं। इस तरीके से पहले कम्युनिस्ट के गवर्नमेंट से फिर ममता बनर्जी ने उसको जिस तरीके से कैप्चर किया, उसके बाद अब दोनों में कोई डिफरेंस नहीं रहा कम्युनिस्ट और ममता बनर्जी में। तो देखते हैं क्या होता है कल अमित शाह किस तरीके से, क्योंकि अभी कुछ समय पहले वो बीमार चल रहे थे, उनको स्वाइन फ्लू हो गया था, अब वो स्वस्थ हो चुके हैं और फिर मैदान में आ चुके हैं। और जो सेनापति हैं प्रधानमंत्री Narendra Modi के, तो सबसे पहले पहले दुश्मनों के गढ़ ममता बनर्जी का किला ध्वस्त करने जाएंगे, क्योंकि इस किले में सबसे पहले वहाँ पर ये डर के मारे बहुत सारे लोगों को इकट्ठा किया था, लेकिन पश्चिम Bengal की जनता ने ममता बनर्जी को उखाड़ फेंकने का संकल्प ले लिया है। तो देखते हैं ममता बनर्जी कितने दिन तक इस शासन में टिकी रहती है, क्या वो इस तरीके से हथकंडे अपनाकर लोगों की आवाज़ को दबा सकती है। अमित शाह का West Bengal का दौरा है, मालदा में जो वहां हेलीकॉप्टर उतरने की अनुमति नहीं दी, इनकार किया, हवाई पट्टे पर चल रहे का काम का हवाला दिया। और 22 जनवरी से भाजपा अध्यक्ष की जो रैली है, 18 जनवरी को डीएम को पत्र लिखकर मालदा में भाजपा अध्यक्ष ने हेलीकॉप्टर उतारने की अनुमति मांगी थी, जिस पर प्रतिक्रिया देते हुए जिला प्रशासन ने कहा, मालदा हवाई पट्टी का उन्नतिकरण का काम किया जा रहा है, वहां बालू और अन्य निर्माण सामग्री फैली हुई है, ऐसे में एयरपोर्ट हेलीकॉप्टर को सुरक्षित लैंडिंग के लिए उपयुक्त नहीं है, इसलिए अनुमति देना संभव नहीं है। तो ममता बनर्जी पर निशाना साधते हुए रविशंकर प्रसाद ने कुछ दिनों पहले ममता बनर्जी का हेलीकॉप्टर उसी हेलीपैड पर उतरा था, कुछ पत्रकार वहां गए थे और उनके पास जो तस्वीरें थे वो उन्होंने दिखाई। साफ सुथरा हेलीपैड है और ये नौटंकी सिर्फ ममता बनर्जी अपने कुशासन को बचाने के लिए कर रही है। वो कितना भी कोशिश कर ले, लेकिन ये काउंटडाउन शुरू हो गया, क्योंकि हमें ऐसे लोगों को बिल्कुल ऐसे नेताओं को सपोर्ट नहीं करना चाहिए। इसलिए हम ममता बनर्जी पश्चिम Bengal के लोगों से भी अपील करते हैं कि इस बार पश्चिम Bengal से सत्ता परिवर्तन होना चाहिए, क्योंकि ममता बनर्जी जिस तरीके से डरा धमका के हर हथकंडे अपनाकर अपने को शासन में रहना चाहती है, ये किस तरीके की डिक्टेटरशिप कर रही है, तो इनको सबक सिखाना ज़रूरी है, क्योंकि ये लोकतंत्र के विरोधी हैं। ऐसे लोकतंत्र विरोधी नेताओं पर शिकंजा कसना ज़रूरी है और उसका एकमात्र विकल्प है चुनाव, और चुनाव में ऐसे लोगों का सफाया होना ज़रूरी है, क्योंकि चुनाव में इस तरीके से विरोधी पार्टियों को ऐसे दबाकर उनको, उनके कार्यों में अड़चनें डालकर आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं। क्योंकि TMC जिस तरीके से गुंडागर्दी करती है, TMC गुंडों की पार्टी मानी जाती है पश्चिम Bengal में, उनके खिलाफ बड़ी मुश्किल से लोग आवाज़ उठा पाते हैं। जो TMC के खिलाफ वोट देते हैं उन पर अटैक किया जाता है, उनको मारा जाता है। वहाँ पर किस तरीके से बूथ कैप्चर होता है ये तो सरेआम दिखा जाता है, लेकिन यहाँ के कोर्ट और वो सब आंखें मूंदे बैठे हैं। सारी परिवारवादी पार्टियाँ भी चुप बैठी हैं, इनका संविधान तो परिवार से चलता है। तो ममता बनर्जी आखिरकार अमित शाह को परमिशन दे चुके हैं और अमित शाह कल से अपना दौरा, पश्चिम Bengal का दौरा स्टार्ट करेंगे। वहाँ की पल पल अपडेट हम आपको बताएंगे। लेकिन ये बहुत बड़ी जीत है BJP के लिए, क्योंकि ममता बनर्जी को जो अपने ही जो उन्होंने थूका था उसको चाटना पड़ा, क्योंकि उनको बहुत बड़ा शर्मिंदगी झेलनी पड़ी जब उनको बेनकाब किया श्री रविशंकर प्रसाद ने। किस तरीके से अपने हेलीकॉप्टर को तो उसी हेलीपैड पे उतारती है, लेकिन जब अमित शाह का हेलीकॉप्टर वहां पे उतरने के लिए अनुमति मांगते हैं तो ममता बनर्जी बहानेबाजी करती है और उसका प्रशासन उसके खिलाफ रोकने के लिए तैयारी कर देते हैं। लेकिन अब अनुमति मिल चुकी है तो ममता बनर्जी का चेहरा सबके सामने आ गया है। ममता बनर्जी का अब देखते हैं क्या होता है। कुछ दिन पहले जो इतने बड़ी सभा हुई थी, अब उनका एक एक कर करारा जवाब अमित शाह देंगे। तो प्रधानमंत्री Narendra Modi के सेनापति उतर चुके हैं, तो क्या होगा? क्या इस तरीके से लोकतंत्र चलेगा? क्या ऐसे नखरे करके ममता बनर्जी जीत सकती है? ममता बनर्जी के मंसूबा पर पानी फिर गया है। किस तरीके से TMC के मंसूबे ये थे कि अमित शाह को रोका जाए, पश्चिम Bengal में जो BJP की रथ यात्रा थी उसको रोका, फिर हेलीकॉप्टर नहीं उतरने दिया, फिर बहानेबाजी करके फिर परमिशन दे दी। तो ये कुल मिलाकर अपने ही पैरों में कुल्हाड़ी मारने का काम पश्चिम Bengal की ममता बनर्जी गवर्नमेंट कर रही है। तो ये बहुत बड़ी जीत है और पश्चिम Bengal की गवर्नमेंट का दोहरा चेहरा सबके सामने आ गया है। तो देखते हैं मालदा टाउन में किस तरीके से शुरुआत करते हैं। बहुत सारे मुद्दे खुद ही ममता बनर्जी अमित शाह को दे रही है, BJP को दे रही है, जिससे पब्लिक गुस्सा होगी ममता बनर्जी के ख़िलाफ़। और क्योंकि वहाँ बहुत सारी सीटें हैं लोकसभा की, अगर वहाँ पर BJP 50 परसेंट सीटों पर भी कामयाबी हासिल करती है तो ये बहुत बड़ी जीत है। इसके बाद BJP को 2019 में कोई नहीं रोक सकता है। तो इसी वजह से ममता बनर्जी भले ही अपने आप को पीएम का उम्मीदवार घोषित करती है, लेकिन किसी दूसरे राज्य में उसको रैली करने की हिम्मत नहीं होती है, क्योंकि उनको पता है कि उनका किला दरकने वाला है। अमित शाह ने उनको वहीं पर घेर दिया है। तो देखते हैं, देखते जाइए आने वाले दिनों में क्या होगा। पश्चिम Bengal की मुख्यमंत्री ममता बनर्जी का जो विपक्ष इकट्ठा किया था, उसके बाद जो BJP अपनी ताकत दिखा रही है मालदा टाउन में, वहाँ पर तैयारियाँ पूरी ज़ोर से है। BJP अपनी पूरी ताकत लगा रही है। जो TMC का गुंडागर्दी का शासन है उसको उखाड़ फेंकने के लिए तो अब इजाज़त मिल चुकी है, तो ये BJP के लिए जीत है और ममता बनर्जी के लिए करारी हार है, क्योंकि उन्होंने खुद ही अपने पैरों पर कुल्हाड़ी मार ली। पहले इजाज़त नहीं दी, बाद में खुद ही इजाज़त दे दी और ये तो ममता बनर्जी का चेहरा सबके सामने बेनकाब हो गया।